नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Alok Raj, welcome back to our YouTube channel easy life with Alok. दोस्तों इस वीडियो को गौर से देखिएगा। इस वीडियो में दोस्तों एक न्यू टोकन के बारे में बात करने वाला हूं जिसकी लिस्टिंग बहुत जल्द पैनकेक स्वैप पे होने वाली है। तो पैनकेक स्वैप पे तो लिस्टिंग होगी ही, बट इसकी प्रीसेल भी स्टार्ट होने वाली है। अभी प्रीसेल स्टार्ट भी नहीं हुई है इस टोकन के, लेकिन प्रीसेल के स्टार्ट होने से पहले मैं ये वीडियो बना रहा हूं दोस्तों। तो वीडियो को गौर से देखिएगा, कैसे बाई करेंगे, इनका प्रीसेल कितने फेज में आ रहे हैं, ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाला है इस टोकन के बारे में। तो चलिए दोस्तों, दोस्तों सीधा बढ़ते हैं वीडियो में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe right now. और ये मेरा Telegram चैनल है दोस्तों, जो लोग अभी तक मुझसे Telegram चैनल पे नहीं जुड़े हैं जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे न्यूज एंड अपडेट आते हैं जिस पे तुरंत वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है, तो उसका अपडेट मैं अपना Telegram चैनल पे देता रहता हूँ। लिंक देखेंगे दोस्तों टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से डायरेक्टली आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों जिस टोकन की मैं बात कर रहा हूँ इस टोकन का नाम है हाइपर इनो। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं हाइपर इनो इस टोकन का नाम है। अगर हम इस टोकन की बात करें तो ये टोकन जो है एक गवर्नेंस टोकन है, जो अपने होल्डर्स को, जो बायर है, जो होल्डर्स है, अपने होल्डर्स को ये कहीं ना कहीं एक्सेस देती है, अलाउ करती है। किसी भी प्रकार का अगर डिसीजन लेना हो किसके रिगार्डिंग में, डिसेंट्रलाइज फाइनेंस के रिगार्डिंग में अगर डिसीजन लेना हो तो वहाँ इनके होल्डर्स भी पार्टिसिपेट कर पाते हैं, वोट कर पाते हैं। और इनका विजन जो है, आप देखेंगे इनका विजन जो है कि हाइपर यूनो का जो प्राइस है और इसका मार्केट कैप है, जो मार्केट कैप को 100 मिलियन यूएसडी डॉलर तक ले जाना है, 100 मिलियन यूएसडी तक ले जाना है इनका मार्केट कैप को। कब तक इनकी प्लानिंग है? तो 2022 के क्वार्टर थर्ड तक। क्वार्टर थर्ड मीन्स दोस्तों जुलाई, अगस्त, सितंबर मंथ में, ये तीन महीने तक में जो इस कॉइन का मार्केट कैप जो है 100 मिलियन तक ले जाना है। इनकी प्लानिंग है, इनकी विजन है। यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों व्हाइट पेपर, तो इनके व्हाइट पेपर डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। बीएससी पे आप स्कैन करके, बीएससी पर यहाँ दिखा दिया हुआ है, बीएससी पे क्लिक करेंगे, बीएससी स्कैन पे, तो आपको इनके कितने टोटल है वेरीफाई कर सकते हैं इस टोकन को। तो अभी देखेंगे, हालांकि ये बहुत ज़्यादा न्यू है, न्यू वर्थ ही हुआ है इस टोकन का, नया जन्म ही हुआ है अभी, इसलिए बहुत सारे लोग अभी इसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है। इसलिए आप देखेंगे यहाँ पर जस्ट टू एड्रेसेस है होल्डर्स में, दो होल्डर अभी है, तो आप अभी थर्ड होल्डर बन सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद, क्योंकि ये भी टोकन कहीं ना कहीं एक काम की चीज़ यानी एक यूटिलिटी टोकन लग रही है जो आने वाला समय में काफ़ी ज़्यादा इसकी फ्यूचर हो सकता है, काफ़ी ग्रोथ कर सकता है इस टोकन की। टोटल सप्लाई आप देखेंगे दोस्तों, टोटल सप्लाई यहाँ पर 75 ट्रिलियन टोकन की सप्लाई है। आप यहाँ पर से कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस को भी कॉपी करके प्रीसेल में बाई कर सकते हैं, डेसिमल वगैरह भी दिया हुआ है। आप इनके सहारा से आप क्या कर देंगे, अपने ट्रस्ट वॉलेट में इस टोकन को ऐड भी कर सकते हैं।
तो ये हो गई बीएससी स्कैन स्कैन पे हम देख चुके हैं कि टोटल सप्लाई 75 ट्रिलियन टोकन की है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं दोस्तों कि diamond member presale will start in three days 21 hours 31 minutes 44 43 seconds के आसपास में, यानी इनकी प्रीसेल स्टार्ट होने वाली है अभी से तीन दिन 21 घंटे 31 मिनट के बाद प्रीसेल इसकी स्टार्ट होगी। और यहाँ पर देखेंगे इसका प्रीसेल का एक नाम दिया गया है डायमंड मेंबर। तो ये डायमंड मेंबर क्या है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि इनका प्रीसेल जो है चार फेज में होने वाली है, कोई एक प्रीसेल नहीं आएगी, इनका प्रीसेल चार फेज में आने वाली है। चार फेज में इनका प्रीसेल जो है इस टोकन की प्राइस हर एक फेज में अलग अलग होगी। यानी अगर पहला फेज जो स्टार्ट होने वाली है, पहली बार जो इनकी प्रीसेल स्टार्ट होगी वो है डायमंड मेंबर प्रीसेल। आप नीचे आएंगे तो नीचे आप देख पाएंगे, यहाँ पर आएंगे दोस्तों तो आपको देख रहे हैं कि प्रीसेल प्रोग्राम, आप यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा presale program our valuable investor. तो इनका जो प्रीसेल में सबसे पहला प्रीसेल स्टार्ट होगी डायमंड मेंबर प्रीसेल, दूसरा होगी platinum member presale and third होगी golden member presale and fourth होगी सिल्वर मेंबर प्रीसेल। अब फायदा क्या होगा डायमंड मेंबर प्रीसेल में अगर बाई करते हैं इस टोकन को, तो बाई अगर करेंगे डायमंड मेंबर प्रीसेल में तो इस समय इसकी टोकन की प्राइस होगी zero point seven time zero four dollar के आसपास में इस टोकन की प्राइस होगी। और इस प्रीसेल में टेन ट्रिलियन टोकन ही केवल सेल किए जाएंगे। और इसका सेल जो है दोस्तों, प्रीसेल जो है फर्स्ट नवंबर 2021 से स्टार्ट हो जाएगी और इसके एंड जो है आठ नवंबर 2021 को होने वाली है। नेक्स्ट देखेंगे प्लेटिनियम मेंबर प्रीसेल जो स्टार्ट होगी, जैसे ही डायमंड मेंबर एंड होगी उसके नेक्स्ट डे ही प्लेटिनियम मेंबर प्रीसेल स्टार्ट हो जाएगी, यानी 9 नवंबर को स्टार्ट हो जाएगी और 15 नवंबर को एंड भी हो जाने वाली है। जब प्लेटिनियम मेंबर में अगर आप बाई करेंगे तो उस समय इसकी प्राइस जो है ऊपर हो जाएगी, थोड़ा बढ़ जाएगी। देख रहे हैं zero point seven time zero four five dollar पे इसकी इस टोकन की प्राइस हो जाएगी, यानी इंक्रीज कर जाएगी। और इस टोकन इस प्रीसेल में एट ट्रिलियन टोकन ही सेल किए जाएंगे। अब बात करते हैं third number golden member presale में, तो इस समय इस प्रीसेल में अगर इस टोकन को बाई करेंगे तो दोनों जो पहले प्रीसेल हुए हैं उससे अधिक इसकी प्राइस बढ़ जाएगी दोस्तों। Zero point seven time zero five dollar पे इस इस टोकन का प्राइस होगा। और इस प्रीसेल में जी सिक्स ट्रिलियन टोकन ही सेल किए जाएंगे। और इसकी गोल्डन मेंबर प्रीसेल जो है सिक्सटीन नवंबर, यानी जब प्लेटिनियम मेंबर प्रीसेल एंड होगा तो अगले दिन ही सिक्सटीन मेंबर सिक्सटीन नवंबर को ये इसकी प्रीसेल स्टार्ट हो जाएगी, जो बीस नवंबर को एंड भी करने वाली है। जैसे ही गोल्डन मेंबर प्रीसेल एंड होगी तो उसके बाद सिल्वर मेंबर प्रीसेल स्टार्ट होगी और इसमें भी इस टोकन की प्राइस इंक्रीज कर जाने वाली है। देखेंगे इस समय इसकी प्राइस जो है जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट आप देख सकते हैं seven time zero double five dollar पे ये ट्रेड करेगी, एक टोकन मिलेगी जिसमें प्रीसेल में सिक्स ट्रिलियन टोकन ही सेल किए जाएंगे। इसकी स्टार्ट हो जाएगी इक्कीस नवंबर को, एंड हो जाएगी पच्चीस नवंबर को।
जब ये चारों प्रीसेल एंड हो जाएंगे तो इन चारों प्रीसेल को एंड होने के बाद सेम डे जिस दिन सिल्वर मेंबर प्रीसेल एंड होगी 25 नवंबर को, तो 25 नवंबर को ही इनकी लिस्टिंग हो जाएगी पैनकेक स्वैप पे। डेट ऑफ लिस्टिंग 25 नवंबर 2021, 2021 25 नवंबर को ही इसकी लिस्टिंग हो जाने वाली है। इस कॉइन को पैनकेक स्वैप पे लिस्टिंग हो जाएगी और जब पैनकेक स्वैप पे लिस्टिंग होगी उस समय इसकी प्राइस 0.6 टाइम 0 1 डॉलर हो जाएगी। अब जस्ट यहाँ देखेंगे दोस्तों, जब यहाँ पर आप डायमंड प्रीसेल में जब इसकी 3 दिन 4 दिन के बाद यानी 1 नवंबर को जो स्टार्ट होने वाली है, इस समय इसकी टोकन की जो प्राइस है इस समय आप बाई करेंगे और जब पैनकेक स्वैप पे लिस्टिंग होगी तो इस समय जो इसकी प्राइस है तब तक में जो आपकी इन्वेस्टमेंट होंगे वो 2.5 गुना इंक्रीज कर जाएंगे, यानी 2.5 गुना बढ़ जाएंगे दोस्तों जितना भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो ये फायदे होंगे इस टोकन को प्रीसेल में बाई करने से। अगर बात करेंगे इसमें क्या चीज़ें और भी यूनिक है जो लगती है कि फ्यूचर ओरिएंटेड है, फ्यूचर में इसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाएगी, तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे बड़ी चीज़ है कि ये प्लेटफॉर्म जो है multiple free paid play to earn games facilitate करता है, ठीक है। तो अभी आप इसके बारे में यहाँ पर देख भी सकते हैं। और नीचे अगर आएंगे तो एक चीज़ें और भी कुछ चीज़ें हैं जो इसको यूनिक बना रही है, यानी ये इस कॉइन में पोटेंशियल दिखता है क्योंकि इनका प्लानिंग है हाइपर स्वैप भी लाना है, इनका स्वैप भी आने वाला है, जो इनकी स्वैप जो है अभी नहीं आने वाली है, नेक्स्ट ईयर 2022 में इसकी स्वैप आने वाली है। और सबसे बड़ी बात है कि इस टोकन को आप जो है बाइनेंस स्मार्ट चेन के नेटवर्क पे भी बनी हुई है और इथेरियम के नेटवर्क पे बनी हुई है, तो दोनों से आप इसको बाई कर सकते हैं, इजी तरीके से बाई कर सकते हैं। बाइनेंस से अगर आपके पास बीएनबी है ट्रस्ट वॉलेट में तो आप बीएनबी को यूज़ करके आप इस टोकन को बाई कर सकते हैं। जब इसका स्वाइप आ जाएगा तो इस दोनों नेटवर्क पे आप इसे इजी तरीके से बाई कर सकते हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ आ जाते हैं हम, इसके यहाँ आ जाने के बाद दोस्तों आपको दिखाई दे रहा है अभी फिलहाल जो है प्रीसेल में जो टोकन को बाई करेंगे वो केवल बाइनेंस स्मार्ट चेन के नेटवर्क को ही यूज़ करेंगे, इथेरियम को नेटवर्क को अभी यूज नहीं करना है। जब इनका खुद का स्वैप आ जाएगा तो उस समय इथेरियम के नेटवर्क को भी यूज कर सकते हैं, यानी इनके स्वैप से इथेरियम भी है तो अब भी इस टोकन को बाई कर सकते हैं। और इनका प्लानिंग इनका खुद का सेंट्रलाइज एक्सचेंज भी लाना है, जिस तरीके से बाइनेंस है, वजीरएक्स है और भी बहुत सारे लोकल या फिर पूरे ग्लोबल एक्सचेंज है, उन स-, वैसा ही इनका भी खुद का अपना सेंट्रलाइज एक्सचेंज भी आने वाला है, जहां से आप टोकन को स्टेक कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, सेल कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद इनका खुद का प्लानिंग है लॉन्च पैड भी लाना है, इनका अपना लॉन्च पैड भी लाना है, साथ में इनका हाइपर वॉलेट भी आएगा। तो ये सारी फीचर जो है एक कंप्लीट सेंट्रलाइज एक्सचेंज हो, एक कंप्लीट प्रोजेक्ट में जो होनी चाहिए, ये सारी फीचर इस टोकन में भी हमें देखने को मिल रहा है। अब बात करेंगे जो टोटल टोकन है जिसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, एलोकेशन होगा टोकन्स का। टोटल सप्लाई आपने देखा दोस्तों 75 ट्रिलियन टोकन की सप्लाई है, जिसमें से इनका प्लानिंग है कि 40 परसेंट टोकन जो होंगे यानी 30 ट्रिलियन टोकन जो होंगे, इन्हें चार स्टेज में जो प्रीसेल है प्रीसेल में ही सेल कर देना है। यानी 40 परसेंट थर्टी ट्रिलियन टोकन जो है प्रीसेल में ही सेल कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों 27 परसेंट जो होंगे यानी लगभग में 20.25 ट्रिलियन टोकन जो होंगे आगे बर्निंग कर दी जाएगी, यानी बर्निंग भी किया जाएगा, एक टाइम टाइम टू टाइम इसकी बर्निंग भी होगी। और बर्निंग जो होगी वो भी बर्निंग जो लगभग में पांच फेज में दिया हुआ, ऊपर शायद आप देखेंगे यहीं कहीं दिया होगा। हाँ, यहाँ बर्निंग प्लानिंग भी देखेंगे तो बर्निंग प्लानिंग भी इनका पांच इवेंट्स में इनकी बर्निंग प्लानिंग है और ये पांचों इवेंट में 20.25 ट्रिलियन टोकन की बर्निंग होगी, जो बहुत बड़ा बर्निंग है अपने आप में। तो 27 टोकन जो है बर्न कर दिए जाएंगे। 16 परसेंट जो टोकन होंगे इनके टीम मेंबर्स एंड फाउंडर्स के पास होंगे एंड 10 परसेंट रिजर्व फंड में चले जाएंगे एंड 7 परसेंट में मार्केटिंग में इसकी होने वाली, इसकी मार्केटिंग में होने वाली है दोस्तों। यानी ये इनकी टोकन का एलोकेशन टोकनॉमिक्स है, जिसमें टोकन का डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार से होगा, जो एक कहीं ना कहीं इस टोकन को टोकन की प्राइस जो है काफ़ी ज़्यादा ऊपर ले जा सकती है। रोड मैप देखेंगे तो रोड मैप में दोस्तों इसका जो है व्हाइट पेपर ऑलरेडी बन चुका है। हाइपर इनो यानी इस टोकन का भी वर्थ हो चुका है अक्टूबर मंथ में ही, और अक्टूबर मंथ में ही वेबसाइट लॉन्च भी हो चुकी है। आप सारी चीज़ों को देखेंगे, सारी चीज़ें अक्टूबर मंथ में ही इसकी स्टार्ट हुई है। व्हाइट पेपर, हाइपर इस टोकन का वर्थ, सारी चीज़ें अक्टूबर मंथ में आई हुई है। और जस्ट बहुत ही न्यू न्यू बॉर्न टोकन है ये। अक्टूबर मंथ तो अब एंड में आ चुकी है, एंड होने वाली है, लेकिन इसकी स्टार्टिंग एंड में ही हुई है अक्टूबर मंथ में। तो इसकी वजह से अभी इनके जो है कम्युनिटी में ज़्यादा लोग जुड़े नहीं हैं। बहुत जल्द देखेंगे इनके कम्युनिटी धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, काफ़ी इनकी संख्या बढ़ती जाएगी। अब देखेंगे प्रीसेल नवंबर में स्टार्ट होगी, जैसा कि मैंने ऊपर बताया था। पैनकेक स्वैप की लिस्टिंग दिसंबर मंथ में होगी, जैसे ही, हालांकि 25 नवंबर को ही है, लेकिन आप इजी तरीके से पैनकेक स्वैप से आप दिसंबर मंथ में तो हर हाल में हर लोग बाई कर लेंगे। अब देखेंगे जब पैनकेक स्वैप पे इसकी लिस्टिंग होगी तो उसके बाद सेंट्रलाइज एक्सचेंज यानी सबसे पहले ला टोकन पे इसकी लिस्टिंग होगी दोस्तों। आप देख सकते हैं ला टोकन पे लिस्टिंग होगी, ला टोकन के बाद हॉटबिट पे लिस्टिंग होगी, उसके बाद बिटमार्ट पे आ जाएगी, उसके बाद एक्स टी डॉट कॉम पे भी इसकी लिस्टिंग हो जाएगी, जो इसकी प्लानिंग 2022 में है। आप देख सकते हैं दिसंबर मंथ में पैनकेक स्वैप पे और जनवरी में ला टोकन पे, हॉटबिट पे जनवरी पे और बिटमार्ट में जनवरी मंथ में भी हो जाएगी। और जनवरी मंथ में चार बड़े एक्सचेंज पे आप देख रहे हैं, चार बड़े एक्सचेंज पे इसकी लिस्टिंग हो जाएगी, सेंट्रलाइज एक्सचेंज पे इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। और इनकी प्लानिंग है अप्रैल मंथ में 2022 के अप्रैल मंथ में हाइपर स्वैप, इनका खुद का स्वैप आ जाएगा और जून तक में इनका लॉन्च पैड आ जाएगा और अगस्त तक में देखेंगे इनका वॉलेट आ जाएगा और बाइनेंस पे भी इसकी लिस्टिंग की प्लानिंग है। अक्टूबर मंथ में 2022 के अक्टूबर मंथ में बाइनेंस पे भी इसकी लिस्टिंग का इनका रोड मैप है, लिस्टिंग हो जाएगी। तो ये इनका रोड मैप है दोस्तों। तो अगर रोड मैप के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें काम होती है, टाइम टू टाइम काम होती है, तो इस टोकन के फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है दोस्तों। तो यही सारी चीज़ें विशेष रूप से इसकी इन्फॉर्मेशन है। जब इसकी प्रीसेल स्टार्ट होगी तो मैं आप लोगों को प्रीसेल में ये भी दिखाऊंगा, वीडियो जल्दी ही ला दूंगा कि जैसे ही प्रीसेल इसकी स्टार्ट होगी तो प्रीसेल में कैसे टोकन को बाई करेंगे, ये भी मैं वीडियो, वीडियो जल्दी ही बनाकर आपको दे दूंगा दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही इन्फॉर्मेशन इस टोकन के बारे में। तो टोकन आपको अच्छा लगा हो तो विथ योर ऑन रिसर्च आप इस टोकन को बाई कर सकते हैं, लेकिन खुद से रिसर्च करने के बाद। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब राइट नाउ. धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।